हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग bihar civil court के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे और बहुत सारे पॉइंट जैसे कि सैलरीज की कितनी है, टाइपिंग टेस्ट, काम क्या करना पड़ता है, इंटरव्यू के बारे में, एग्ज़ाम कितने चरण में होगा, मतलब कि प्री भी होगा, मेंस भी होगा, ये सब बारे में, साइंस हो गया, जीके हो गया, जीएस हो गया, हिंदी, कंप्यूटर, रीजनिंग, पूरा डिटेल है ये वीडियो। दोस्तों अगर आप ये वीडियो पूरी देख लेते हैं तो अगर आप सिलेबस पर पूरी पकड़ बना लेंगे दोस्तों तो आप आसानी से जॉब को क्रैक कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये कंप्लीट वीडियो है दोस्तों, डिटेल में है, और अगर आपकी वीडियो देख लेते हैं तो आपको bihar civil court से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले हम लोग कंप्यूटर के सिलेबस के बारे में जानेंगे। तो कंप्यूटर में हमारा टॉपिक है history of computer, basic of hardware and software, fundamental and terminologies of computer, keyboards and shortcut, operating system, basic knowledge about M S Excel, Word, PowerPoint, networking, communication, security tools, virus, virus. कुल मिलाकर आपको इतने टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे दोस्तों। अगर आप इतने टॉपिक कंप्यूटर में पकड़ बना लेते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेगा। कंप्यूटर से कुल मिलाकर 15 नंबर का आपका क्वेश्चन आने वाला है। नेक्स्ट हम लोग जीके जीएस की बात कर लेते हैं। जीके में आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए हिस्ट्री का, civics, geography, constitution of India, कानूनी शब्दावली, लीगल टर्मिनोलॉजी, मतलब जो कानूनी कोर्ट वोर्ट में जो शब्द का उपयोग किया जाता है उसके बारे में, और इसमें करंट अफेयर भी कवर किया गया है। साइंस में आपको physics, chemistry, bio, tenth level की जानकारी होनी चाहिए दोस्तों। तो हम लोग कंप्यूटर और जीके जीएस का कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग इंग्लिश का सिलेबस को देखते हैं। इंग्लिश में synonyms, antonyms, items and phrase, comprehension, vocabulary, essay, letter writing, basic knowledge of grammar. हम लोग ने इंग्लिश का भी सिलेबस कवर कर लिया। अब हम लोग मैथ के बारे में बात करते हैं। मैथ में आपको अधिकतर सवाल अर्थमेटिक से देखने को मिलेंगे, जैसे profit and loss, percentage, compound and interest, simple interest, time and work, ratio and proportion, simplification, time and distance. ये कुछ सवाल जो आप देखेंगे जितना भी रहेगा अधिकतर आप इस, यही सब टॉपिक से देखेंगे दोस्तों। अगर आप पूरा अच्छा से कवर कीजिएगा दोस्तों तो मैं आपको बोल दे रहा हूँ कि आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा तरीका से जाएगा दोस्तों। अगर आप इस पैटर्न पर तैयारी करेंगे दोस्तों तो आपका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा दोस्तों। अगर आप लोग इसके से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहते हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कीजिए कि हमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन चाहिए, तो मैं बता दूंगा आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दोस्तों, और बहुत सारे स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करूंगा और पीडीएफ के साथ। हिंदी में आपको हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर दोनों की जानकारी होगी दोस्तों। आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा इन सारे टॉपिक से, जैसे विलोम शब्द, जिसे हम लोग विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं, समानार्थक शब्द, मुहावरे, कहावत, लोकोक्तियाँ, वर्तनी जांच, समान वाक्य, अनेक शब्द के एक शब्द, प्रमुख पुस्तक और लेखक और लिपि के बारे में बेसिक जानकारी। अब हम लोग बात कर लेते हैं रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में आपको verbal, non verbal, logical reasoning तीनों में से टॉपिक आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। जो मैं टॉपिक बता रहा हूँ उन्हें ध्यान से देखिएगा दोस्तों, पूरी ये डिटेल में वीडियो है दोस्तों। अगर आप ये खाली सिलेबस पर पकड़ बनाएंगे तो आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाएगा। रीजनिंग में टॉपिक हो गया dice, cube, cuboid, coding decoding, alphabetic, numerics, syllogism, series, Venn diagram, miscellaneous, coding and decoding, blood relation, logical causes and effect, ranking test. दोस्तों कुल मिलाकर आपको रीजनिंग में इतने सारे टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को बहुत सारे प्यार दीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, तो मैं स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर, पियून का भी सिलेबस का डिस्कस करूंगा दोस्तों इस वीडियो में, इस वीडियो के अलावा वीडियो में, और बहुत सारे स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करूंगा दोस्तों। तो आइए दोस्तों अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या जानेंगे कि प्रीलिम्स भी होगा, टेस्ट भी देना होगा, क्या मेंस भी देना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ, सबसे पहले आपको प्रीलिम्स देना होगा। प्री जिसको टेस्ट कहा जाता है, अगर आप प्री कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद आपको राइटिंग एग्जाम लिया जाएगा जो नब्बे नंबर का होगा, मतलब नाइन्टी नंबर का होगा। अगर आप राइटिंग टेस्ट में भी पास हो जाते हैं तो उसके बाद आपको इंटरव्यू देना होगा।
दोस्तों ये जो मैंने सिलेक्शन का प्रक्रिया बताया ये clerk के लिए है दोस्तों। स्टेनोग्राफर हो गया, पियून हो गया, कोर्ट रीडर हो गया, ये सब की प्रक्रिया सिलेक्शन की अलग भी हो सकती है दोस्तों। मैं इसमें केवल clerk का बताया हूं दोस्तों, सिलेक्शन प्रक्रिया और सिलेबस, लेकिन सैलरी हो गया, पियून का काम हो गया, ये सब मैं सभी के बारे में डिस्कस किया हूँ, लेकिन सिलेक्शन और सिलेबस केवल clerk के बारे में ही किया हूँ दोस्तों। मैं सबसे पहले clerk का वीडियो इसलिए बना रहा हूँ दोस्तों क्योंकि clerk पर ही 3325 पद निकला है दोस्तों, जो सबसे ज़्यादा है। कुल मिलाकर सात हज़ार छः छः सात हज़ार छः सौ बानवे में से 3325 केवल clerk के लिए है दोस्तों, इसलिए मैंने clerk पर पहले वीडियो बनाया दोस्तों। हम लोग बात कर लेते हैं किस सेगमेंट से कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर में आपको 20 नंबर से पूछे जाएंगे, 20 मार्क्स का होगा। कंप्यूटर 15 नंबर का होगा दोस्तों। हिंदी लैंग्वेज और हिंदी ग्रामर से मिलाकर आपको 20 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे। मैथ में 10 नंबर, रीजनिंग में 10 नंबर दोस्तों। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम लोग बहुत सारे स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करने वाले हैं bihar civil court से रिलेटेड दोस्तों। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया, सेट प्रैक्टिस भी चलेगा इसका।
अब हम लोग बात कर लेते हैं सैलरी। सैलरी पियून के हो गया अट्ठारह से पच्चीस हज़ार रुपये, clerk clerk की पच्चीस से तीस हज़ार रुपये, स्टेनोग्राफर का हो गया तीस से चालीस हज़ार रुपये दोस्तों। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं पियून का काम, clerk का काम और स्टेनोग्राफर का काम क्या होता है दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग पियून को कवर करते हैं दोस्तों। पियून का काम चाय पिलाना, ऑफिस खुलने से पहले कुर्सी टेबल साफ करके रखना, उसको सिचुएशन के हिसाब से भी मिल सकता है दोस्तों कि कौन काम आप कर सकते हैं दोस्तों। अब हम लोग बात कर लेते हैं clerk के बारे में। clerk का काम हो गया फाइल मेंटेन करना और प्रशासनिक कामों में जज की मदद करना दोस्तों। जैसे कोई मुकदमे, जैसे कोई मुजरिम आया तो उसका फॉर्म भरना, रिकॉर्ड रखना, गवाह को शपथ दिलाना, यही सब हम काम clerk का हो गया दोस्तों। स्टेनोग्राफर की बात किया जाए दोस्तों तो इनका काम यह होता है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स clerk के द्वारा आता है उसको स्टेनोग्राफर के लैंग्वेज में कोडिंग कर कर रिकॉर्ड बनाए रखना दोस्तों। स्टेनोग्राफर एक लैंग्वेज होता, होता है दोस्तों। स्टेनोग्राफर में जो नॉर्मल व्यक्ति को समझ में नहीं आता है दोस्तों। और जो बात की जाए कि स्टेनोग्राफर का, तो उसके लिए अलग से कोर्स किया जाता है दोस्तों स्टेनोग्राफर में दोस्तों। तो अब हम बात।
दोस्तों फॉर्म फी की बात की जाए तो जनरल, ईबीसी, ईडब्ल्यूएस का फॉर्म फी 800 है और एससी एसटी का फॉर्म फी 400 रुपये है दोस्तों। तो आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा दोस्तों। अगर आप लोगों को previous year bihar civil court का चाहिए और स्टडी मटेरियल चाहिए और सिलेबस हो गया, कोर्ट रीडर, ये सब का चाहिए दोस्तों, चैनल subscribe करके वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट कीजिए दोस्तों, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा दोस्तों। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों।